नमस्कार, sarada knitting channel में आप सभी का स्वागत है। आज का ये वीडियो बहुत ही स्पेशल वीडियो होने वाला है, क्योंकि हम इसमें एक तो ये डिज़ाइन इसको हम देखेंगे और इसको इस मोज़े में हमने बुना है तो इस मोज़े के बारे में भी हम आपको बताएंगे। पूरा वीडियो देखिएगा और आइए अब शुरू करते हैं। इसके लिए यहाँ पर हमने ये डबल ऊन से फंदे डाले हुए हैं। ये जो डिज़ाइन है ये 8 फंदों का है, 8 स्टिचेस रिक्वायर्ड हैं और साइड में हमारी जितनी भी इच्छा है हम उतने फंदे ले सकते हैं। और इसको दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बुना गया है इन फंदों को। डिज़ाइन बेहद ही आसान है क्योंकि 6 लाइन का ये डिज़ाइन है, 6 रो पैटर्न है और 5 लाइनों में सिर्फ हमको सीधा बुनना है या उल्टा बुनना है, सिर्फ एक ही लाइन में हमको फंदे पलटने हैं। तो हमने बीच के 8 फंदे लिए हैं और साइड के 3-3 फंदे यहाँ पर हमने एक्स्ट्रा लिए हैं। तो साइड के 3 फंदों को हम उल्टा बुनेंगे और उसके बाद हम जो ये हमारे बीच के 8 फंदे हैं, ये हमारी फ्रंट साइड रो है, 8 जो फंदे हैं इनको हमें सीधा बुनना है। ये 8 फंदे सीधे हुए, उसके बाद फिर से 3 फंदों को हम उल्टा बुनेंगे। ये हमारी रो 1 कंप्लीट हो गई है। रो 2 में सारे फंदों को हमें उल्टा बुनना है। ये हमारी रो 2 दूसरी लाइन ख़त्म हुई। तीसरी लाइन जो है वो पहली लाइन के जैसे है, मतलब पहले 3 फंदों को हम उल्टा बुनेंगे और उसके बाद जो हमारे बीच के 8 फंदे हैं इनको हम सीधा बुनेंगे। ये 8 फंदों को सीधा बुना और फिर आखिर में 3 फंदों को फिर हम उल्टा बुन रहे हैं। इस तरह से हमारी 3 सलाइयाँ पूरी हुई। चौथी सलाई जो है ये भी पूरी उल्टी है, इसमें कुछ नहीं करना हमको, पूरी उल्टी बुनी। इस तरह से ये हमारी फोर्थ रो चौथी सलाई पूरी हुई। अब ये जो पांचवी सलाई है इसमें ही हमको काम करना है, डिज़ाइन डालना है। पहले 3 फंदों में कुछ नहीं करना, ये तो हमको उल्टे बुनने हैं। अब इसके बाद जो ये 8 फंदे हैं तो आप इनको ऐसे मान लीजिए 2 हिस्सों में बांट लीजिए। ऊन को तो हम ले जाएंगे बाहर की तरफ और यहाँ पर हम ये एक जो केबल नीडल होती है, छोटी सी सलाई है, इसको यूज़ करके दिखा रहे हैं। आप बिना तीसरी सलाई की मदद के भी करना चाहें तो कर सकेंगे जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी।
तो ये जो हमारे शुरू के 4 फंदे हैं, अब इनको पहले 2 फंदों को हमने इस वाली केबल नीडल पर लिया और इनको हमने पीछे की तरफ छोड़ दिया। अब जो आगे के 2 ये फंदे थे, नेक्स्ट तीसरा और जो चौथा फंदा था उसको हमने तीसरे को पहले बुना और फिर चौथे फंदे को पहले बुना। इसके बाद ये जो हमारी सलाई है इसको हम ले आएंगे इधर की तरफ जहाँ पर हमको बुनना है, और इसके बाद हम फिर पहले फंदे को बुनेंगे और उसके बाद हम दूसरे फंदे को बुनेंगे। इस तरह से पहले 4 फंदों का काम हुआ। अब जो दूसरे वाले 4 फंदे हैं इनमें से भी फिर ये 2 फंदों को हम उतारेंगे इस सलाई पर और इनको आगे की तरफ रख देंगे, और फिर से थर्ड और जो फोर्थ फंदा है उसको हम पहले बुनेंगे और उसके बाद ये जो हमारा इस सलाई पर है फंदे, ये जो फर्स्ट वाला है इसको बुनेंगे और फिर हम सेकंड वाले को बुनेंगे। इस तरह से ये हमने डिज़ाइन को पलटा है। अभी आगे जाकर हम फिर थोड़ा देखेंगे जब ये खुलेगा, फिर ये साइड के जो फंदे हैं इनको हमें उल्टा ही बुनना है। इस तरह से ये हमारी पांचवी सलाई हुई और छठी सलाई जो है ये हमको पूरी उल्टी बुननी है। सारे फंदों को उल्टा बुन रहे हैं हम। ये 6th रो हमारी छठी सलाई पूरी हुई। अभी डिज़ाइन पूरा खुलकर नहीं दिखा है, ये 6 लाइनों का डिज़ाइन पूरा हुआ। अब हमको आगे यही 6 लाइनें दोहरानी हैं, तो हम थोड़ा सा बुनकर देखेंगे तब ये डिज़ाइन खुलकर दिखाई देगा। हमने 4 सिलाइयाँ अपनी बुन ली हैं और हम फिर से ये 5वीं सिलाई पर आए हैं। तो अभी हम एक बार फिर से उसको करके देख लेते हैं कि ये हमने 2 फंदों को उतारा और इनको हम पीछे की तरफ ले गए और यहाँ से तीसरे फंदे को हमने पहले बुना, फिर हमने चौथे फंदे को बुना और उसके बाद हम ये पीछे वाले जो हमारे फंदे हैं उसका हम पहला फंदा बुन रहे हैं वहाँ से और दूसरा बुन रहे हैं। फिर हम यहाँ पर ले आएंगे इसको और इन दोनों फंदों को हमने उतारा, आगे कर लिया और पीछे से हमने ये तीसरे फंदे को बुना और ये चौथे फंदे को बुना। उसके बाद फिर हम तरह तरह से, जैसे कि हम इन फंदों को यहाँ पर शिफ्ट कर सकते हैं इस वाली सिलाई पर और फिर हम बुनाई कर सकते हैं। तो इस तरह से बहुत सारी ट्रिक्स जब आप बुनाई करते हैं तो आप सीख जाते हैं, जिससे कि थोड़ा समय की बचत होती है या सुविधा होती है। तो इसके बाद फिर ये आखिरी फंदों को हम उल्टा बुनेंगे और छठी सिलाई हमारी पूरी उल्टी बुनी जाएगी।
इस तरह से ये हमारा डिज़ाइन चलेगा। कितना तो आसान है आपने देखा और बहुत ही सुंदर है। सलाइयाँ बस आप एडजस्ट करिएगा, टाइट नहीं रहना चाहिए सलाइयों को। अब रही बात इस मोज़े की, तो ये मोज़ा जो है ये हमने यहाँ पर 44 फंदे डाले हैं और उसके बाद हमने ये बॉर्डर बुना और बॉर्डर बुनने के बाद हमको ये 6 सलाइयाँ हमने बुन ली। यहाँ से हमने डिज़ाइन शुरू किया 8 फंदे का बीच में, बाकी साइड के सारे फंदों को हमने ले लिया है। और अब इसके बाद हम इनको बीच के पोर्शन को लेकर जाएंगे। इस तरह से ये 3 हिस्सों में बांट लिया जाता है। जो ये बीच का हिस्सा है इसको हम आगे बुनेंगे और ये हमने 8 नंबर की सिलाई से बुना है और ये 6 बार हमने ये जो डिज़ाइन है इसको दोहराया है। 6 बार पूरे जब डिज़ाइन दोहरा दिया जाता है उसके बाद ये फिर फंदे उठाकर और ये फिर गार्टर स्टिच से ये 10 दिखाई दे रही हैं लाइनें, 20 लाइनें हमने बुनी हैं ये। और इस तरह से ये हमारा सुंदर सी बूटी बनकर तैयार है। आशा है आपको ये समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। कृपया चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करें और इसी तरह देखते रहें। आप सबके सहयोग के लिए एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।